A bag contains four white, two red and three black balls. Okay, so एक बैग बना देते हैं जिसमें तीन वैरायटीज़ के बॉल्स है। ओके, फोर वाइट बॉल है, टू रेड बॉल है एंड थ्री ब्लैक बॉल्स है, थ्री ब्लैक बॉल्स है। X be the number of red balls. So solution में हमें रैंडम वेरिएबल एक्स क्या इंडिकेट कर रहा है? Number of red balls, number of red balls. Y be the number of black balls. So random variable Y है वो नंबर ऑफ ब्लैक बॉल्स है, black balls. Okay, if two balls are drawn at random, यानी कि इसमें से हम दो बॉल्स निकाल रहे हैं एट रैंडम, यानी कि देखे बिना कुछ भी कॉम्बिनेशन हो सकता है। Then find the joint probability distribution and marginal, conditional and X and Y. तो वो सारी वैरायटी तो बाद में, पहले हमें जॉइंट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड करना पड़ेगा, यानी कि टू डायमेंशनल टेबल। ठीक है, सो कैसे लिखते हैं वो थियोरेटिकली ऑलरेडी हमने एक वीडियो बना के रखा है, वो आप प्रेफर कर सकते हो अगर पता नहीं है तो। ठीक है, सो यहाँ प्रोसीड करते हैं हमें। सो पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि x की कौन कौन सी वैल्यूज़ पॉसिबल है, y की कौन कौन सी वैल्यूज़ पॉसिबल है। ठीक है, तो देखो हम दो बॉल निकाल रहे हैं वो तो प्रैक्टिकल है, वो कंफर्म है। सो x का मतलब है रेड बॉल। अब ज़रूरी नहीं है कि हम इसमें से सिलेक्शन करें, दो बॉल निकालना है तो वाइट एंड ब्लैक भी तो निकाल सकते हैं, यानी कि ज़ीरो रेड बॉल मिलेंगे। ठीक है, अब ज़रूरी नहीं है कि हम यही निकालें, हम रेड एंड ब्लैक निकाल सकते हैं या वाइट एंड ब्लैक भी तो निकाल सकते हैं। ठीक है, बट ये अगर रेड एंड ब्लैक निकाल रहे हैं तो एक रेड एक ब्लैक होगा, और वाइट एंड रेड निकाल रहे हैं तो एक वाइट एक रेड होगा। ठीक है, सो रेड एक हो सकता है, और ज़रूरी नहीं कि ब्लैक एंड वाइट निकाले, दोनों रेड भी तो निकल सकते हैं, इसलिए टू बी हो सकता है। तो number of red balls zero one and two, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, थ्री नहीं हो सकता, क्योंकि निकाल ही रहे हैं दो बॉल्स तो तीन तो हो ही नहीं सकता। ठीक है, ओके, अब वाई की पॉसिबल वैल्यूज़ क्या होगी, ब्लैक बॉल्स। ठीक है, सो अगर हम वाइट एंड रेड निकाल रहे हैं तो ब्लैक बॉल ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, अगर वाइट एंड ब्लैक निकाल रहे हैं या रेड एंड ब्लैक निकाल रहे हैं तो दोनों केसेस में ब्लैक वन होगा, या जस्ट सारे के सारे ब्लैक निकाल रहे हैं तो ब्लैक दो होगा, और तीन तो हो नहीं सकता है क्योंकि दो ही बॉल निकाल रहे हैं। ठीक है, सो एक्स एंड वाई की value zero one two zero one two ही होगी। ठीक है, अब उसको टेबुलर फॉर्म में लिख रहे हैं, ध्यान से देखना, zero one two and zero one two, ठीक है, सो मैं यहाँ zero one and two box बना देते हैं। ओके, सो यहाँ मैं x की वैल्यू लिख रहा हूँ, यहाँ y की वैल्यू। अब ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ x लिखो और यहाँ y, हाँ यहाँ x and यहाँ y भी लिख सकते हो, बट जब पिकअप करोगे वैल्यू तब ध्यान रहे x and y की वैल्यू इंटरचेंज ना हो जाए। ठीक है, तो कहीं भी लिख सकते हो अपना प्रॉब्लम। ओके, अगर मैं x यहाँ लिखता हूँ तो x की zero value, one value and two value possible है। Y की पॉसिबल वैल्यूज कौन सी होगी, ज़ीरो, वन एंड टू। ठीक है, ओके, अब हमें ये प्रोबेबिलिटी का डेटा फिलअप करना होगा। तो पहले कैलकुलेशन कैसे जाएगी, इसके लिए आपको क्या करना है, देखना है कि वाइट सॉरी रेड बॉल भी ज़ीरो एंड ब्लैक बॉल भी ज़ीरो निकालना पड़ेगा। तो जो हम दो बिल निकाल रहे हैं उसमें रेड एंड ब्लैक के अलावा वाइट बॉल निकाल रहे हैं। ठीक है, तो दो वाइट बॉल निकाल रहे हैं तो ये पोजीशन होगी। अब चार बॉल है, चार में से आपको दो बॉल वाइट निकालना है और टोटल कितने हैं, nine, four five six seven eight and nine. So nine ball में से आप दो निकालोगे। ठीक है, सो क्या होगी पॉसिबिलिटीज देख लेते हैं। ठीक है, four C two divided by nine C two, so zero point one six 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 six, yes. So यहाँ राउंडिंग ऑफ एरर आ सकती है क्योंकि हमें फोर डेसिमल तक लेंगे, zero point one six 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 के बाद सेवन कर देंगे तो ये रिमेनिंग परफेक्ट आंसर नहीं है ना। सो राउंडिंग ऑफ एरर अगर इसमें आ गई तो हो सकता है लिटिल बिट आंसर वेरी मिले। ठीक है, बट I think वो कवर हो जाएगा। Let us see. सो या आप फ्रैक्शन फॉर्म में भी लिख सकते हो। ठीक है, अगर फ्रैक्शन फॉर्म में लिखना है तो क्या हो जाएगा, let us see. So formula तो I think सबको पता होगा एनसीआर की ना, एन फैक्टोरियल यानी कि four factorial upon four minus two यानी कि two factorial into two factorial, और यहाँ nine factorial upon nine minus two factorial into two factorial. So यहाँ फोर फैक्टोरियल को फोर थ्री टू फैक्टोरियल कर सकते हैं। So four three divided by two, four into three divided by two, और यहाँ सेवन फैक्टोरियल कैंसिल कर दो तो nine into eight by two. So यहाँ टू टू अगेन कैंसिल कर दो, so three into two six हो जाएगा, और यहाँ टू टू कैंसिल कर दो सो फोर होगा, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। ठीक है, और सिक्स सिक्स कैंसिल कर दो so one by six, so one by six भी लिख सकते हो instead of zero point one six six seven. ठीक है, Okay, so one by six लिखना है तो वो भी लिख सकते हो, बट मैं अगर कैल्सी की वैल्यू के साथ जा रहा हूँ तो प्रेफर कर रहा हूँ दो डिजिट्स, ठीक है, टू डेसिमल्स अगर मैं प्रेफर करूँ तो ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स की जगह वन सेवन करना पड़ेगा, zero point one seven, zero point one seven. Okay, अब यस, यहाँ अगर फिल करना है तो क्या होगा, हमें रेड बॉल एक लेना होगा, यानी कि दो है, दो में से एक निकालना होगा, और ब्लैक तो ले नहीं सकते, ब्लैक ले नहीं सकते तो वाइट में ही जाना पड़ेगा, सो चार में से एक निकालना होगा और टोटल नाइन में से दो, ठीक है। So four C one two C one, फिर से कैल्सी यूज़ कर लेते हैं, four C one into two C one, so two C one into four C one divided by nine C two, nine C two, and answer is zero point two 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 two, so zero point two two लिख सकते हैं हम, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट टू टू। ओके, अब दोनों रेड है ना, एक्स इक्वल टू टू का मतलब दोनों रेड, ब्लैक ज़ीरो, तो रेड टोटल दो है, सो हमें क्या करना पड़ेगा, two C two upon nine C two, two C two upon nine C two, yes, zero point zero two seven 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 है, सो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री कर सकते हैं हम, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री, दो डेसिमल तक हम ले रहे हैं इसलिए, ठीक है। ओके, सिमिलरली अब I think ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट बॉक्स पे से हम लिख सकते हैं। कैसे, सो, इसका मतलब हुआ ब्लैक वन, वाई वन है इसलिए मतलब ब्लैक वन, तो ब्लैक हमारे पास कितने हैं, तीन, so three C one into, अब रेड नहीं लेना है, एक्स जीरो है यानी कि रेड नहीं लेना है तो वाइट लेना पड़ेगा, सो चार में से एक, so four C one divided by total तो वही होगा nine C two, yes nine C two, nine C two, ठीक है। So zero point three three ये लिखेंगे हम, ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री, अभी दोनों वन वन, ठीक है, so one red and one black, so दो रेड है, so two C one into one black, so three C one, three C one divided by nine C two ही होगा, divided by nine C two, so answer होगा zero point one six six six, so zero point one seven कर देंगे, ज़ीरो पॉइंट वन सेवन, ठीक है। और यहाँ, हाँ, यहाँ मेनली आपको देखना होगा, इसका मतलब क्या होगा, x is equal to two का मतलब दो रेड बॉल्स, है ना, दो रेड बॉल निकालना चाहते हैं, और y इक्वल टू वन का मतलब एक ब्लैक बॉल, तो टोटल तीन बॉल हो जाएँगे, दो रेड एक ब्लैक, टोटल तीन बॉल, जबकि हम निकाल रहे हैं दो बॉल्स, ठीक है। तो तीन बॉल तो निकल ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल इवेंट, यानी कि प्रोबेबिलिटी हो जाएगी ज़ीरो। ओके, सो यहाँ मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। ओके, अब इसका मतलब क्या होगा कि रेड बॉल हम ज़ीरो ले रहे हैं और ब्लैक दो ले रहे हैं, सो ब्लैक है हमारे पास तीन, सो तीन में से दो, three C two divided by nine C two, nine C two, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट के बाद थ्री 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 है, सो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट लिख सकते हैं आप। ओके, ठीक है, और यस, इसका मतलब क्या होगा, one red and two black, total हो जाएगा थ्री, not possible. और यहाँ टू रेड और टू ब्लैक, टोटल हो जाएगा फोर, not possible. ठीक है, तो ऐसे हम joint probability distribution, distribution calculate कर सकते हैं। I hope कि ये टेबल कैसे मिला ये आप सब लोगों को समझ में आ गया होगा। बट याद रहे यहाँ राउंडिंग ऑफ एरर आ सकती है, इसीलिए ऐसे केसेस में जब कैल्शियम जब यूज़ करें तो फिक्स डिजिट मिल जाएगा ना, तो आ, वो आप लिख सकते हो, प्रॉब्लम नहीं है। बट यहाँ हमने देखा था, है ना, zero point six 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 six, तो वहाँ हमने राउंडिंग ऑफ किया, इसलिए वो एरर यहाँ से इंक्लूड हो गई। तो वो केस में आप फ्रैक्शन फॉर्म लिख सकते हैं, यानी कि one by six, five by six, three by six, whatever जो भी है। तो फ्रैक्शन फॉर्म अगर लिख रहे हैं तो उसमें कोई एरर नहीं आएगी और परफेक्ट आंसर मिल जाएगा। ठीक है, ओके। अब यहाँ मार्जिनल अगर फाइंड करनी है तो जस्ट क्या करना होगा, वो I think आप लोगों को पता है, है ना, नहीं पता है तो वो वीडियो रेफर कर लेना जिसमें हमने ये सब डिटेल में डिस्कशन किया है। सो अगर आप ऐसे एडिशन कर रहे हो तो y फिक्स है, इसलिए यहाँ बोलेंगे हम एफ टू वाई या फिर जस्ट पी ऑफ वाई, है ना, ये condition sorry marginal of y बोलेंगे, और यहाँ बोलेंगे मार्जिनल्स ऑफ एक्स। ठीक है, और यहाँ अगर हम कॉलम वाइज एडिशन करना चाहते हैं तो यहाँ x fix हो जाएगा, y बदलेगा, और x fix हो रहा है इसलिए हम एफ वन ऑफ एक्स यानी कि मार्जिनल ऑफ x लिख सकते हैं या p of x भी लिख सकते हैं, इक्विवेलेंट सिंबल्स है। बट ध्यान रहे इसका एडिशन यहाँ वन ही होना चाहिए अगर एरर नहीं है तो, बट यहाँ पॉसिबल है क्योंकि हमने राउंडिंग ऑफ किया है, सो एरर्स आने के चांसेस है। देख लेते हैं, ठीक है। सो अगर रो में हम एडिशन करना चाहते हैं so point seventeen plus point Twenty two plus point zero three plus point zero three क्या मिला? Zero point forty two, zero point forty two. Okay, अब यहाँ three three and one seven, point three three plus point one seven equal to point five zero, point five भी लिख सकते हैं, और यहाँ zero point zero eight, zero point zero eight. अब ये तीनों का एडिशन करो तो point four two plus point five plus point zero eight, so one हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ एरर राउंडिंग ऑफ में कवर हो रही है। ओके, यहाँ देख लेते हैं। So point seventeen plus point three three plus zero point zero eight होगा answer zero point fifty eight. ठीक है, point twenty two plus point one seven plus point one seven plus zero, यानी कि टोटल होगा ज़ीरो पॉइंट थ्री नाइन और यहाँ ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री। और ये तीनों का अगर एडिशन करें तो point five eight plus point three nine plus point zero three one हो रहा है। ठीक है, ओके, सो ये है marginals of x and marginals of y. Clear? But यहाँ क्वेश्चन जस्ट मार्जिनल्स का नहीं है। ठीक है, अब कैसे लिखना है वो मैं यहाँ डिटेल कैलकुलेशन नहीं दिखा रहा हूँ, सिस्टमेटिकली कैसे लिखना है उसके लिए एक एग्जाम्पल भी मैंने कैलकुलेट किया है और फॉर्मुलेटिंग के हिसाब से भी पूरा डेप्थ में डिस्कशन किया है, तो वो आप रेफर कर सकते हो। ठीक है, सो ये है marginals of x is equal to zero, ये है marginal of x is equal to one, ये है marginal of x is equal to two. Similarly ये है marginal of y equal to zero, ये है marginal of y is equal to one and ये है marginal of y is equal to two. तो ये सारे मार्जिनल्स है। ठीक है, सो जॉइंट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि विदाउट मार्जिनल्स, फिर मार्जिनल बोला है तो ये दोनों मार्जिनल मिल गया, और क्या बोला है कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, है ना, तो डायरेक्ट कंडीशनल में दिखा रहा हूँ, ध्यान से दिखे, है ना। सो कंडीशनल, अब हमें पता है conditional of x for given y and conditional of y for given x, ये दो पॉसिबिलिटीज है। ठीक है, सो इसका मतलब जो गिवन y है वो प्रीफिक्स डेटा है, गिवन एक्स है वो प्रीफिक्स डेटा है यहाँ। सो यहाँ गिवन एक्स वाई है, इसका मतलब y इक्वल टू ज़ीरो हो सकता है, y इक्वल टू वन हो सकता है, y इक्वल टू टू हो सकता है, ध्यान रहे, ठीक है, ओके। और यहाँ गिवन एक्स है, इसका मतलब x is equal to zero हो सकता है, x is equal to one हो सकता है, x is equal to two भी हो सकता है। सो, तीन फॉर्मूला अलग बनेगी, ठीक है। सो, अगर ज़ीरो के लिए बनाना चाहते हैं तो आ, क्या बनेगी, कॉमन फार्मूला आई थिंक आप लोगों को पता होगी, मैं जस्ट यहाँ लिख देता हूँ। Conditional of x for given y, इसका मतलब गिवन वाई है, एक्स यहाँ रहेगा, एक्स हमारे कंट्रोल में है, हमें एफ वन लिखना होगा और बनेगा f of x y upon marginal of y, f two of y. और सिमिलरली यहाँ कंडीशनल फॉर गिवन एक्स है और वाई हमारे कंट्रोल में रहेगा, हम फिक्स करेंगे, इसलिए यहाँ बनेगा एफ टू और f of x y upon marginal of x, ये है कॉमन फार्मूला, ठीक है। बट इसमें अगर हम y इक्वल टू ज़ीरो ले लेते हैं, so f one of x zero बनेगी, f one of x one बनेगी, f one of x two बनेगी। और थोड़े और फॉर्मुलेट करना है तो ये फार्मूला में हम जा सकते हैं, ठीक है। तो ये फार्मूला में मैं बाद में लिखूंगा, बट यहाँ और हमारे पास x की तीन चॉइसेस है। सो यहाँ हमारे पास अगेन तीन चॉइस है, ठीक है। सो x की वैल्यू ज़ीरो भी ले सकते हैं, x की वैल्यू वन भी ले सकते हैं एंड x की वैल्यू टू भी ले सकते हैं, ठीक है। सो x की वैल्यू ज़ीरो लिखेंगे ना तो ये एफ वन ज़ीरो ज़ीरो होगा, वन लिखेंगे तो F one one, F one one zero होगा और टू लिखेंगे तो एफ वन टू ज़ीरो होगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ भी, तो यहाँ मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ F one zero one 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 two one, ठीक है। ऐसे ही zero one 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 two one होगा और यहाँ लिख रहे हैं तो zero two one two and two two ऐसे होगा। सिमिलरली यहाँ ज़ीरो लिख रहे हैं, so F two of y zero, F two of y one, F two of y two, और अगेन यहाँ तीन तीन वेराइटीज होगी, ठीक है। सो मैं तीनों नहीं लिख रहा हूँ, जस्ट एक बता देता हूँ। सिमिलरली यहाँ भी तीन होंगे, यहाँ भी तीन होगी, यहाँ भी तीन होगी और यहाँ भी तीन होगी, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ y इक्वल टू ज़ीरो ले सकता हूँ, वन ले सकता हूँ, टू ले सकता हूँ। Y अगर ज़ीरो ले रहे हैं तो y two of sorry f two of zero zero होगा, ठीक है, यहाँ होगा F two of one zero और यहाँ होगा F two of two zero. Similarly यहाँ zero one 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 two one और यहाँ zero two one two two two. ठीक है, ओके। अब ये कैलकुलेशन कैसे करना है, तो फॉर्मूला तो बेसिकली यही है, जस्ट मैं एक का कैलकुलेशन दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखना, इसका कैलकुलेशन दिखा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ so F one of zero zero कैसे बनेगा, तो एक्स भी ज़ीरो लेना है, वाई भी ज़ीरो लेना है। So F of zero zero, F of zero zero, F two of zero, F two of zero. So F of zero zero का मतलब टेबल में से ये होगा ज़ीरो पॉइंट सेवनटीन, और एफ टू ऑफ ज़ीरो यानी कि marginal of y is equal to zero, और ये है marginal of y equal to zero के लिए ज़ीरो पॉइंट फोर्टी टू है, ठीक है, ओके। और एक एल सी यूज़ करके हम इसकी कैलकुलेशन कर सकते हैं। Point seventeen, point seventeen divided by forty two divided by point forty two, so answer is zero point four zero four seven के बाद सिक्स है, फोर एट कर सकते हैं, zero point four zero four eight, ठीक है। सो ये कंडीशनल मिली, conditionals of y equal to zero, है ना, conditionals of x is equal to zero for given y equal to zero, इसका मतलब ये होगा, ठीक है। सो ऐसी ही यहाँ तीन कैलकुलेशंस होंगी, यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ तीन, ठीक है। सो एटीन कैलकुलेशन होगी टोटल, बट फॉर्मूला ये, ये कैलकुलेशन में ये फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे और ये सब कैलकुलेशन में ये फॉर्मूला, सारा डेटा हमें यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। सो ये बात हुई कंडीशनल्स की, ठीक है। अब हाँ, एक और क्वेश्चन है, क्या है last question, also check whether x and y are independent. अब इंडिपेंडेंट चेक करना है तो फॉर्मूला क्या है, वो ऑलरेडी एक वीडियो बना के मैंने रखा है, आपको पता ही होगा, नहीं पता है तो आप रिफर कर सकते हो। सो इंडिपेंडेंट के लिए क्या है, marginals of both the functions F one x and F two y, वो एफ ऑफ एक्स वाई होना चाहिए, ठीक है। बट यहाँ अगर कंटिन्यूस है तो सिंगल सिंगल क्वांटिटी मिलेगी ये सब, बट यहाँ डिस्क्रीट है तो बहुत सारे कॉम्बिनेशंस बनेंगे। सो टोटल कितने कॉम्बिनेशंस होंगे, थ्री थ्री, ये यही सारे है ना, three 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 three, इतने कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं, ओके।
ओके, सो मैं एक्स ज़ीरो वाई ज़ीरो ले लेता हूँ पहले, एक्स ज़ीरो वाई भी ज़ीरो ही ले लेता हूँ, तो मुझे क्या मिलना चाहिए, एफ वन ऑफ ज़ीरो का multiplication F two of zero के साथ एफ ऑफ ज़ीरो ज़ीरो मिलना चाहिए, है ना। So let us see F one zero क्या है, एफ वन का मतलब मार्जिनल ऑफ एक्स है, सो ये है हमारा मार्जिनल ऑफ एक्स और ज़ीरो का डेटा है zero point fifty eight, zero point fifty eight. अब एफ टू का मतलब वाई का मार्जिनल और उसका ज़ीरो के लिए ये है वाई का मार्जिनल और ज़ीरो के लिए ज़ीरो पॉइंट फोर्टी टू है, zero point forty two, zero point forty two और इसका मल्टीप्लिकेशन क्या होगा, कैल्सी यूज़ कर लेते हैं, zero point fifty eight multiply by zero point forty two, answer zero point two four three six, zero point two four three six, zero point two four three six आ रहा है। अब एफ ऑफ ज़ीरो ज़ीरो का डेटा क्या है, फ्रॉम द टेबल देख लेते हैं, ज़ीरो ज़ीरो का डेटा पॉइंट सेवनटीन है, है ना, सो ज़ीरो पॉइंट सेवनटीन है। अब ये तो मिसमैच हो रहा है, देखो ये तो इक्वल टू नहीं है, सो इसका मतलब ये भी इक्वल टू नहीं होगा, ये भी इक्वल टू नहीं है, इसका मतलब ये भी इक्वल टू नहीं है, है ना। तो कोई एक रैंडम कॉम्बिनेशन पे हमने चेक किया और वो इक्वल टू नहीं मिल रहा है, तो बाकी सारा कॉम्बिनेशन अगर इक्वल टू हो भी रहा है तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि एक कॉम्बिनेशन फेल हो गया तो हम ये इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं हो रहा है ये ऐसा बोलेंगे। इसका मतलब X and Y are dependent, X and Y are dependent variable, ठीक है। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो not independent. Okay okay, so यहाँ एग्जांपल और।